हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जानेंगे सेल्फ इंट्रोडक्शन को, specially for the six class student. Self introduction means अपना परिचय। आप स्वयं अपना परिचय जब देते हैं तो वो सेल्फ इंट्रोडक्शन है। इसकी ज़रूरत हमें पड़ती है जब हम किसी नए व्यक्ति से मिलते हैं। उनको अपने बारे में बताने के लिए हम इंग्लिश में अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन देते हैं, या फिर जब क्लास में कोई नया स्टूडेंट आता है तब हम अपना परिचय सब पूरी क्लास को देते हैं। सेल्फ इंट्रोडक्शन मतलब माय नेम इज़. सबसे पहले आप अपना नाम बताते हैं और मैंने यहाँ ब्लैंक लाइन छोड़ी है जिसमें आप अपना स्वयं नाम लिख सकें। माय नेम इज़, जो भी आपका नाम है। Second line, my father name is mister, जो भी आपके पिता का नाम है उसे यहाँ लिखिए। And my mother name is Mrs, फिर यहाँ माँ का नाम लिखिए आप अपनी। थर्ड लाइन में आता है I study in class six in Shanta Smarak Kanya inter college. यहाँ पे मैंने शांता स्मारक कन्या इंटर कॉलेज लिखा है, या जिस किसी भी कॉलेज में आप हैं आप उसका नाम यहाँ मेंशन करेंगे। नंबर फोर है I like reading books, painting and music. इसमें आप अपनी हॉबीज़ के बारे में बता सकते हैं। अगर आपको किताब पढ़ना पसंद है, पेंटिंग पसंद है, म्यूज़िक पसंद है तो यही लाइन लिखिए, और अगर कुछ और करना पसंद है तो उसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कुकिंग, गार्डनिंग, कुछ और भी। I like reading books, painting and music, cooking, gardening, कुछ भी लिख सकते हैं। Number five, I like to go to school and study there. तो ये आपका इंट्रोडक्शन बन जाता है। इसे अपने बड़ों के साथ कई बार बोलने की प्रैक्टिस करें। पहले कॉपी में लिखें और फिर इसे जितना भी हो सके आप इंग्लिश में जितनी बार दोहराएंगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और बड़ों के साथ मिलकर इसे बोलें, उनके सामने प्रेजेंट करें तो आपको ये इंग्लिश में इंट्रोडक्शन देना बहुत अच्छे से आ जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much.